नमस्कार दोस्तों फिर से एक बार हम बीड पीगी स्खेलने आ गए हैं पिछले बार भी बिना किसी कारण के आया था इस बार भी बिना किसी कारण के आया हो तो चलो जहां से छोड़ाथा पिछली बार वही से कंटिनियन करते हैं चलो देखा जाए लेवल 13 में क्या करना है इसमें क्या टी एटी वाला क्लच करना है जो हम मैन क्राफिक में करते हैं और आराम से चोट खाते खाते ये हो गया ले भलपार चलो देखा जाए लेवल 14 में क्या करना होगा इसमें तो काफी सारा सामान दिया हुआ है मुझे नहीं पता मैंने इसे क्या सोच कर बनाया है भाई इसे कैसे पार करूँ मुझे तो कुछ समझ ही नहीं आ रहा है किताब में जरूर कुछ दिया होगा हाँ मुझे समझ हा गया अब चुटकी बजा कर इसे बनाता हूँ और हवान दे कर टी इनर्टी खोड़ता हूँ चलो अब अगला लेवल में जाय जाय पर यह क्या हो रहा है अच्छा सब न दिखाया जा रहा है चलो देखा जाये इसमें क्या करना है यह तो काफी ज्यादा छोटा लेवल है चलो अपने दो रुपे के रॉकेट को उड़ाते है और यह हो गया हमारा लेवल पार चलो इस लेवल में भी देखते हैं क्या करना होगा शायद इसमें भी रॉकेट बनाना होगा क्या मतलब है कि मैंने तो वीडियो पहले ही देख रखा है चलो इस लेवल में भी देखा जाये अब क्या करना पड़ेगा दोस्तों इसमें तो हमें पोपटलाल का च्छाता मिल गया है अब तो हम दुनिया हिला देंगे वेसे छिलाल को तो मैं कुछ और ही हिला रहा हूँ पता नहीं दोस्तों यह क्या हिलाते रहता है खिर हम अपने लेवल में ध्यान देते हैं ओने कहा जा रहा है यह तो काफी ज्यादा फास्ट निकला दोस्तों कोई नहीं हम लेब भल पार करते हैं खेर इस बार हमारे पास दो दो चाहते हैं और तुने अपने हिल्थ की बात्रूम से मत बोला कर अवाज गूंचती है ठीक है चलिए दोस्तों अब इस लेबल को पार करते हैं फटा फट से गाड़ी बनाता हूँ सबसे पहले पंखा चलाता हूँ हाँ, यूट्यूब का इंकम आने दे यह सीधा सीधा गिर जाये तो ठीक है चलो सिफ लैंडिंग हो गया मैं इस पेपसी के बोतल को ओन करता हूँ हो गया आसानी के साथ लेबल पार चलिए दोस्तों अब आते हैं इस लेबल पार यह तो काफी छोटा लेबल है फटा फट से गाड़ी बनाता हूँ अब इसे च्छाता से हवा दे कर भीजते हैं यह क्या दोस्तों यह तो उल्टा हो गया लेकिन फिर भी जैसे तैसे हमारा लेबल पार हो गया चलिए दोस्तों अब इस लेबल को फटा फट से पार करता हूँ ख्यर इस बार हमें लेंबोर्गिनी का इंजन मिल गया है भाई मुझे तो पानी चढ़ाने का मोटर लग रहा है हाँ मुझे भी वैसा ही लग रहा है पर तू बात्रोम से कैसे देख रहा है बे भाई साब यह तो बहुत धील में धील में जा रही है नजारे देखना बंद कर खिर कोई नहीं दोस्तों हमारा लेबल फिर होई पार होई गया चलिए अब देखा जाए इसमें क्या करना है यह लेबल थोड़ा लंबा लग रहा है फटा फट से गाड़ी बनाता हूँ इस बार हमें पीले रंग का छाता दिया गया है ऐसे मैंने इस बार एक ब्लॉफ इक्स्ता लगाया है कहीं इस वज़े से लेबल खराब ना हो जाए लेकिन लग रहा है कि पार हो सकता है भाई हो जाना अच्छा रहेगा भाई मुझे यहां लेबल खेल होते दिखाई पढ़ रहा है यह क्या दोस्तों लेबल तो आसानी के साथ पार हो गया और भाई आ गया बातरूम से नहीं अभी मेरी आत्मा आई है शरीर आना बाकी है वहां क्या रोस्ट किया है तालिया बजनी चाहिए भाई तालिया मतवला लोग घलत समझते हैं भाई तुझ से तो बात की करना बेकार है खिर मैंने किताब से देख कर गाड़ी बना ली है और इस गाड़ी को हम चलाते हैं देखते है कि यहां लेबल पास कर पाएग्नी या नहीं कर पाएगी खिर किताब में जैसा जैसा लिखा हुआ है वैसे वैसे ही मैं इस लेवल को पार कर रहा हूँ वैसे इनको गाड़ी में टि-ए नटी फिट करने का आधिया क्या आतनकवादी लोग से आया पर फिलहाल को मैंने एक गाड़ी बना ली है और इसको चलाते हैं और इस लेवल को फटाफट से पार करते हैं वैसे यह भाई गाड़ी बड़ी आवाज करती है हाँ यह तो सही कहा तूने इसलिए तो आर्फिक्राप्टर ने अपना आवाज छोड़कर हमसे कॉमेंटरी करवाता है क्योंकि उसके घर से हमेशा गाड़ियां गुजरते रहती है भाई उसके घर से कैसे गुजरती है उसका घर है या फिर रास्ता क्या बता चायद रास्ते में रहता है मुझे लगता है कि उसके पिता ने उसे घर से निकाल दिया है और मैं तुम्हें बाहर निकाल दूँगा भाई तुम नहीं कर सकते मैं यह क्यों नहीं कर सकता अगर तुम एसाख करोगे तो मैं तुम्हारे क्रश का नाम लीग कर दूँगा लेकिन भाई मुझे किसी पर भी क्रश नहीं है तो फिर इस वीडियो के लिए इतना ही रखते हैं मेरे एक जाम चल रहे हैं और मैंने कुछ नहीं पढ़ा है वैसे तो ऐसा सब बोलते हैं इसलिए मैंने भी बोल दिया तो अब तुम लोग कॉमेंट्स में मुझे बेस्ट आफ लख कहना मत भूलना तो अब अब तो